क्लास नाइन्थ का Geography का ये चैप्टर सिक्स का सिक्स का पार्ट 2 है। तो ये नोट्स है इस पे, और यहाँ हम लोग देख रहे थे पिछले बार की डेंसिटी जो है, Population डेंसिटी में कैसे India का कितना है, और India का जो, India से जो 329 लोग रह रहे हैं, तो यहाँ से ज़्यादा माने रहने वाले लोग उसमें वहाँ पर बांग्लादेश में हैं और जापान में। उसके बाद जाके कैसे Population जो है चेंज करता है, Population अचानक कैसे बढ़ जाता है, 10 है तो अगले, अगले साल कितना 15 कैसे हो गया, ये एग्जाम्पल ये एक मान के चल रहे हैं जिसको हम लोग Population चेंज कहते हैं। तो process of the population change, कि कैसे Population चेंज होता है, तो जो there are three main process of change of population. पहला Birth rate. Birth rate माने अगर 1000 जनसंख्या है, Population को हम काउंट किए तो इसमें से कितना बच्चा का जन्म हुआ इस साल, अगर एक पर्टिकुलर ईयर में हम काउंट किए, अगर 1000 Population है तो 1000 में कितने बच्चे का जन्म हुआ, उसको उसी बच्चे को जो जन्म को है उसको हम लोग Birth rate कहते हैं। और कितने बच्चे का Death हुआ इसी पर थाउजेंड में, तो उसको Death rate कहते हैं। यानी Birth rate जो है number of the live birth per thousand person in a year, and death rate जो होता है number of deaths per thousand person in a year. अब है Migration. Migration क्या होता है? तो Migration होता है movement of the people, movement of the people के आदमी जो है मूवमेंट करता है, एक जगह से दूसरे जगह जाता है, या देश के अंदर या देश के बाहर। तो movement of people across region, एक रीजन के आसपास या territories. So it is of two types. Migration can be internal within the country, हो सकता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट एक ही देश में जा रहा है तो उसको इंटरनल Migration कहते हैं, या Migration can be international, यानी एक international हो सकता है, एक देश से दूसरे देश जा रहा है तो उसको हम लोग इंटरनेशनल Migration कहते हैं। इंटरनल Migration अगर देश के अंदर माइग्रेट करता है कोई, अगर सोचिए अगर बिहार है, बिहार से मुंबई चले गया या दिल्ली चले गया तो देश के अंदर है तो Population ज़्यादा चेंज नहीं करेगा, माने घटे बढ़ेगा नहीं। तो internal migration does not change the size of population but influences the distribution of population. Distribution of population कि एक जगह अगर एक स्क्वायर के, के स्क्वायर किलोमीटर है तो उसको छोड़ के दूसरे जगह कितने लोग करते हैं, तो इसको वो चेंज करेगा। उसके बाद क्या है कि migration plays a very significant role in the changing of composition and distribution of population. कि Migration है तो किसी जगह कितना composition होगा, कितने डेंसिटी है वो चेंज करेगा, और distribution of population. The main cause of the rate of growth of Indian population has been decline in death rate. Bharat का जो जनसंख्या बढ़ने का जो कारण है अभी, तो वो Death Rates की मरने वाले की जो संख्या है वो घटा है। Since 1981 birth rate have also started decline, क्योंकि 1981 से जो जन्म दर है पर थाउजेंड में जितने बच्चे जन्म हो रहा है वो घट रहा है, resulting the gradually decline in the Rate of the population growth, जो हम लोग का Population Growth पर 2.8 परसेंट बढ़ रहा था, अब 2.2 परसेंट से रेट से Population बढ़ रहा है, तो वो भी घट रहा है। Mostly migration have been from rural to urban area, और माइग्रेट भी जो हो रहा है रूरल से अर्बन एरिया है, क्योंकि वो फैक्टर्स है ताकि वहाँ गरीबी और से अनएम्प्लॉयमेंट के चलते हैं। तो उसको हम लोग पुल फैक्टर है इंक्रीज एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, क्योंकि अर्बन एरिया में जो है वहाँ पुल फैक्टर हो रहा है कि वहाँ ज़्यादा लिविंग स्टैंडर्ड है रहने का। अब इन India का देखेंगे तो अर्बन Migration कितना है, has been resulted steady increase in this percentage of the population. तो अर्बन में जैसे 2011 में पहले दो ये सत्ताईस से twenty seven point seven eight percentage था, और इसमें जो था सिटीज़ था 35, और 2001 से 11 में ये जो अर्बन की संख्या बढ़कर थर्टी, वहाँ पर जो Population था thirty one point eighty percent हो गया। इस तरह से क्या हो गया, 53 हो गया। तो the urban population has increase from seventeen point two nine percent of the total population 1951 to 31.8 in 2011। तो ये पार्ट 2 फिनिश होती है, मिलते हैं नेक्स्ट थर्ड पार्ट में। Thank you.